नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारत ने हाल ही में एक anti ballistic missile test conduct किया और ये एक तरह से नोटिस है हमारे नेबर्स के लिए, वो चाइना या पाकिस्तान कोई भी हो सकता है, कि भारत पूरी तरह से उनकी ballistic मिसाइल्स को डिस्ट्रॉय करने में अब सक्षम होगा। पाँच हज़ार किलोमीटर तक की दूरी से इन मिसाइल्स को डिटेक्ट करके इनको डिस्ट्रॉय कर सकता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि india ने टेस्ट किया है A D one air defence one missile, जो कि इंटरसेप्ट कर सकता है टारगेट को from five thousand kilometre away. पाँच हज़ार तक की दूरी तक ये टारगेट को इंटरसेप्ट कर सकता है। Now news देख लेते हैं ना। मेजर कैपेबिलिटी बूस्ट, मतलब हमारी जो क्षमता है उसमें एक बहुत बड़ा बूस्ट हमको यहाँ मिला है। India can now destroy incoming enemy ballistic missiles fired at it from five thousand kilometres. पाँच हज़ार किलोमीटर की दूरी से अगर कोई ballistic missile हम पर फायर किया जा रहा है, उसको इंटरसेप्ट करने की क्षमता क्षमता वाला ए डी वन missile हमने सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर लिया है। ये पहली बार ऐसा किया गया है। जो टेस्ट फ्लाइट थी इसको कैरी आउट किया गया था from A P J Abdul Kalam island off the coast of Odisha. ठीक है, ये जो missile ए डी वन है, एयर defence वन है, ये पार्ट है फेज टू का of development programme of the ballistic missile defence shield, जो हम जिस पर हम काफ़ी सालों से काम कर रहे थे। का कितने साल हो गए हैं, क्या इसकी पूरी हिस्ट्री है, इसके बारे में डेफिनेटली हम आगे बात करने वाले हैं। And it can destroy both ballistic missiles and low flying fighter aircraft. तो ये ballistic missile और लो फाइटिंग फायर जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स होते हैं उनको भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। Now according to D R D O chief Samir Kamat, जो उन्होंने बताया इसके बारे में, उन्होंने कहा कि phase two of B M D ballistic missile defence A D one can intercept any projectile of five thousand kilometre. Ballistic missile projectile से आती हैं, है ना, उनको टारगेट को दे दिया जाता है और वो आती है तो उसको कहीं पर भी डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। पाँच हज़ार किलोमीटर की दूरी से आने वाली जो आ, हमारी तरफ मिसाइल्स हैं उनको। यहाँ पे अगर एनिमी टारगेट करता है हमें फ्रॉम लॉन्ग रेंज, अब हमारे पास कैपेबिलिटी है उसको इंटरसेप्ट करने की, उसको अवरोध करने की और उसको ख़त्म करने की। It is significant jump in our capability against ballistic missiles. और ये एक बहुत बड़ा जंप हम कह सकते हैं हमारी क्षमताओं में ballistic मिसाइल्स के आ, को ख़त्म करने, उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए, जो हमारे नेबर्स के पास ऑलरेडी है। इसी के बारे में और ज़्यादा बात करते हैं दोस्तों, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर for all my class update schedules and P D Fs. यहाँ पर आपको मेरी क्लास की पीडीएफ्स मिल जाएंगी। आप मुझे अनअकैडमी ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी special classes and plus courses के लिए। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है एन डी लाइफ टेन। चलिए बात करते हैं एडी interceptor missile के बारे में, ए डी वन। ठीक है, तो ये जो A D one air defence, ये एक लॉन्ग रेंज interceptor missile है, लंबी दूरी की interceptor missile है जो इंटरसेप्ट करती है, अवरोध करती है मिसाइल्स को, जो कि डिज़ाइन की गई है for both low exo atmospheric and endo atmospheric interception.
Exo atmospheric and endo atmospheric interception क्या हुआ? एक्सो, लो एक्सो मतलब एटमॉस्फेयर के बाहर वाला जो रीजन है, सौ किलोमीटर से ऊपर के आसपास का मैं यहाँ कह सकती हूँ, लगभग थोड़ा सा बाहर, लो एटमॉस्फेयर से थोड़ा सा बाहर के रीजन तक की जो मिसाइल्स होंगी उनको, एंड एंडो एटमॉस्फेरिक जो विद इन the atmosphere आ रही हैं, ठीक है। Long range ballistic missiles as well as aircrafts, long range ballistic missiles या फिर एयरक्राफ्ट्स, इनको खत्म करने में, इंटरसेप्ट करने में कारगर होगी, ठीक है। ये जो missile है ये प्रोपेल की जाएगी by two stage solid motor, इससे चलेगी ये, and equipped with an indigenously developed advance control system. एक भारत में ही develop developed advance control system इसमें लगा हुआ है। साथ में नेविगेशन और गाइडेंस एल्गोरिदम भी है जो प्रिसाइसली गाइड करेगा इस व्हीकल को कि अपने टारगेट्स को देखे एंड उसकी तरफ जो मूव कर रहे हैं at a very high speed उनको देख ले, मतलब उनको एकदम प्रिसाइज होगा, इसका जो एक्यूरेसी है वो काफ़ी बेहतर होगी क्योंकि नेविगेशन गाइडेंस एल्गोरिदम इसीलिए इसमें लगाया गया है, ठीक है। नाउ एक बार अगर रेडार ने पिक कर लिया है एनिमी missile को, कोई missile हमारी तरफ आ रही है और रेडार ने उसको पिक किया, मतलब पाँच हज़ार किलोमीटर तक पिक किया जा सकता है, it the A D one will be able to track it. A D one इसको ट्रैक कर लेगा। कैसे काम करेगा ना, हमारे defence सिस्टम्स एक्टिवेट हो जाएंगे इमीडिएटली और वो जो missile आ रही है हमारी तरफ उसको इंटरसेप्ट किया जा सकेगा। इस तरह से ये कारगर सिद्ध होने वाला है। It is mainly endo atmospheric. Endo atmospheric जैसा कि मैंने आपको बताया था, लोअर एटमॉस्फेयर और atmosphere proper which extends up to around hundred kilometres above the earth surface. सौ किलोमीटर तक की दूरी तो, तो ये कर ही लेगा, थोड़ा सा उससे बाहर भी कर सकता है, ठीक है। But also works in low exo atmospheric region, जैसा कि मैंने आपको समझाया था अभी, ठीक है। हम डेवलप कर रहे हैं हाई एक्सो एटमॉस्फेरिक रीजन्स के लिए भी, मतलब इसका एक अपग्रेडेड वर्जन भी तैयार हो रहा है, उसको भी डेवलप किया जा रहा है जो higher exothermic atmospheric exo atmospheric region में भी इंटरसेप्ट करने की क्षमता रखता होगा। नाउ एक बार ये ऑपरेशन हो जाएगा, इंटीग्रेट हो जाएगा, तो दोनों सिस्टम्स जो होंगे एंडो एटमॉस्फेरिक और exo atmospheric, low exo atmospheric, जो कि ballistic मिसाइल्स और एयरक्राफ्ट्स जो फ्लायर फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं उनको इंटरसेप्ट कर सकता है। This will provide the country with a multi layer defence. एक मल्टी लेयर defence हमको मिल जाएगा against the incoming ballistic missiles. इससे ये defence मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स के द्वारा कहा गया है। यहाँ पे ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि इस सिस्टम की जो प्रोबेबिलिटी है ऑफ हिट टू किल वो कितनी है, निन्यानवे पॉइंट आठ परसेंट की इसकी एक्यूरेसी है यहाँ पर। एक बार अगर इसने टारगेट को देख लिया तो इसकी हिट टू किल की प्रोबेबिलिटी निन्यानवे पॉइंट आठ परसेंट है, सिर्फ पॉइंट टू परसेंट का बचाव है यहाँ पर। Very very important point. Now development देखते हैं एंटी ballistic मिसाइल्स का। तो जो डेवलपमेंट है एंटी ballistic मिसाइल्स का, ये कब शुरू हुआ था? ये डी आर डी ओ की तरह द्वारा शुरू किया गया था अराउंड दो हज़ार में, टू थाउजेंड्स में, जिसमें जो मतलब उस समय क्यों किया था हमने, क्योंकि हमारे जो नेबर्स हैं ना, पाकिस्तान और चाइना, उन्होंने डेवलपमेंट शुरू कर दिया था ballistic एसेट्स का अपने यहाँ पर। उसको ध्यान में रखते हुए हमारे यहाँ भी डेवलपमेंट का काम शुरू हो गया था एंटी ballistic मिसाइल्स के लिए। वो ballistic एसेट्स तैयार कर रहे हैं, हम एंटी ballistic एसेट्स तैयार कर रहे थे, बेसिकली missile तैयार कर रहे हैं, हमने शुरुआत की इसकी, ठीक है। फेज़ वन जो था इस प्रोग्राम का, जो कि कंप्लीट हुआ है at the end of two thousand ten लगभग कहीं पर, उसमें एडवांस्ड एयर defence सिस्टम्स थे और defence systems based on Prithvi missile थे, ठीक है, जो फेज़ वन था। This is phase two of ballistic missile defence, जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था, बी एम डी। जो सेकेंड फेज़ है जिसमें पहला ये टेस्ट हुआ है A D excuse me A D one का, according to the sources focusing on the development of anti ballistic defence system. जैसा कि यू एस का theatre high altitude area defence system है, उसकी तर्ज पर ये तैयार हो रहा है, इसको बनाया जा रहा है, सेकेंड फेज में काम चल रहा है, जो कि न्यूट्रलाइज कर सकता है इमीडिएट रेंज ballistic मिसाइल्स को भी। तो काफ़ी एक बड़ा लीप है यहाँ पर हमारा ballistic missile defence में या एंटी ballistic मिसाइल्स में। तो ये हमारे जो नेबर्स हैं उनके लिए तो ज़रूर ये एक वार्निंग साइन की तरह हो सकता है। होपफुली ये न्यूज़ सब जगह पहुँचे और उनको समझ में पता लग ही गया होगा अभी तक तो। चलिए, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने के लिए दोस्तों आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है N D live ten, avail कर सकते हैं डिस्काउंट, प्लस आपको मेरी मेंटोरशिप, मेरी गाइडेंस भी मिलेगी अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं अपनी प्रिपरेशन में। ये कोड आप किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं। बैचेस तीन तारीख से शुरू हो गए हैं, जिसमें मेरा बैच भी शुरू हो गया है। सुबह साढ़े दस बजे इसका टाइम है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में details are given, you can just go and check that. Enroll करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है N D live ten. Compete is also live, जहाँ पर आप बैटल कीजिए और जानिए कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं। साथ साथ आप कुछ प्राइजेस भी जीत सकते हैं यहाँ पर। U C S C, the Unacademy Civil Services Championship, it will be on thirteenth November. Description box में all the links and details are given, go enroll now. Loan facility with zero percent E M I, ये भी आप अवेल कर सकते हैं। इस नंबर पर कॉल करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं दोस्तों। Now seventy nine questions में से fifty seven questions U P S C C S C G S mains के डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली हमारी टेस्ट सीरीज से थे। तो देखिए कितना बेनिफिट होगा अगर आप ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं तो। अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। कॉम्बैट छः तारीख को है सुबह ग्यारह बजे, गो now enrol and आप जीत सकते हैं फिफ्टी परसेंट तक की scholarship along with a lot of other benefits. इसी के साथ last mile, which is the you know free interview guidance for twenty twenty two, जिसमें आपको डैफ एनालिसिस, मॉक इंटरव्यू के साथ साथ करंट अफेयर सेशंस और स्टेट स्पेसिफिक क्लासेस भी मिलने वाली हैं। अभी एनरोल कर लीजिए। एनरोल करने के लिए आपको कोड पता है, code is N D live ten. Doubt browse feature भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं with these three simple steps, जहां पर आपको मेंस के पी वाई क्यूज अपने फिंगर टिप्स पर हो जाएंगे with video solutions. That was it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel. Also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. That's it from my side. Thank you so much. God bless. Jai Hind.